Hello everyone, welcome back to my channel. So friend, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया होंगे। और आज के वीडियो में मैं सात ऐसे kitchen tips लेके आई हूं जो कि आप लोगों को हैरान कर देगा। तो बिना देर किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। टिप नंबर वन, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर हम थोड़ा सा भी दूध से ध्यान हटाएं और दूध उबलकर नीचे गिर गया, काउंटर टॉप ख़राब हो गए, गैस चूल्हा ख़राब हो गया, तो इस कंडीशन में हम क्या करें? तो ऐसा हमें कुछ करना है, एक कटोरी लेने हैं और दूध उबलने से पहले इसमें डाल देना है। जैसे ही दूध उबलने लग जाएगा, आपको अगर भूल भी गए तो पता चल जाएगा, इसमें से आवाज़ आने लग जाती है और दूध कभी भी उबल के नीचे नहीं गिरेगा। और जैसे ही उबाल ले लेगा, आप इसमें से कटोरी निकाल दीजिए। टिप नंबर दो, अगर आपको थोड़ा सा भी शक लगे कि हमारे गैस सिलेंडर लीकेज हो रहा है या नहीं, आप इस कंफ्यूजन में हैं, तो आपको ऐसे में क्या करना है, गिलास में थोड़े से पानी लेना है और रेगुलेटर निकालने हैं और इसमें थोड़े थोड़े हमें पानी डालना है, मतलब इसे भरना है, थोड़े थोड़े करके आपको भरना है। और आपको ध्यान से देखना है कि इसमें से बुलबुला निकल रहा है नहीं। अगर निकल रहा है तो गैस लीकेज हो रहा है, अगर बुलबुला नहीं निकल रहा है तो समझिए गैस नहीं लीकेज हो रहा है। टिप नंबर तीन, मिक्सी के किनारे पे इतना तेलीय मैल जम जाता है, इसे हमें आसान तरीके से कैसे निकालना है। तो ले लेना है आधा नींबू, जिसमें मैंने पहले ही यूज कर लिया है इसका रस, और बेकिंग सोडा ले लेना है खाने वाला। इसमें हमें डिप करना है और इसमें डिप करने के बाद यहाँ पे हमें इस तरीके से रगड़ना है। तो ये इतना आसानी से निकल जाएगा ना कि आपको मतलब पता ही नहीं चलेगा कि कैसे इतना जल्दी साफ़ हो गया। और एक टूथब्रश लेना है, उसे आपको थोड़े से रगड़ देना है, ज़्यादा आपको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि नींबू ने अपना पहले ही काम कर दिया है। और फिर ले लेना है गीला कपड़ा और उसके बाद आप पोंछिए और देखिए इसका चमत्कार किस तरीके से मिक्सी चमक उठा है, बिल्कुल लग रहा है अभी अभी खरीद कर लाए हैं, एकदम नया हो गया है। टिप नंबर फोर, हम लोग चावल बनाते हैं और इसे धोते हैं, बिना धोए तो चावल बनाते नहीं हैं। तो इसे हमें धोते हैं तो जो पानी पहला होता है उसे फेंक देते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये पानी कितनी कीमती है, इससे क्या हो सकता है, क्या फ़ायदे हो सकते हैं? चलिए मैं आपको आज बताती हूँ। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है, इसे हमें एक लोटे या गिलास में किसी चीज़ में ऐसे रख लेना है। उसके बाद हमें डालना है अपने पौधे में जिसका ग्रो नहीं हो रहा है, इससे पौधे की बहुत जल्दी ग्रो हो जाएगी। ऐसा करना। टिप नंबर फाइव, मार्केट से घी लेके आते हैं और इस तरीके के रेफर में आते हैं, गत्ते में आते हैं, तो इसमें से हमें कट करके निकालना होता है, किसी भी बर्तन में रखते हैं तो इसमें से ना बहुत ही दिक्कत होता है निकालने में। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि हमें करना क्या है। तो इस रेफर को हमें यहाँ पे ले जा कर के थोड़े थोड़े गैस पे हमें गर्म करना है और उसके बाद देखिए कितना आसानी से निकल जाता है। तो ऐसे करिएगा तो आपके जो घी है ना बिल्कुल भी अंदर नहीं रहेगा, सारा निकल ही आएगा। टिप नंबर सिक्स, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि खाना बनाते हैं तो इस तरीके से कभी कभार तेल गिर जाता है तो कितना दिक्कत होता है। अगर हम डायरेक्ट कपड़ा से पोछे तो कपड़े में स्मेल भी आने लगती है। और देखिए ये है केला का छिलका, बच्चे केला खाएँ और छिलका फेंक दिए। अब से फेंकना नहीं है, केले को छिलकों को लेना है और गैस पे इस तरीके से करना है। तो इससे देखिए कितना आसानी से तेल जो है छूट गया, आपके कपड़े भी नहीं ख़राब होंगे जो आपके गैस साफ़ करने वाला होता है, और आपके जो केले की छिलका है वो यूज में भी आ जाएगा। तो आपको इस तरीके से केले के छिलका के लेना है और गैस चूल्हे को साफ़ करना है और बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाता है।
उसके बाद क्या करना है, गिल्ला कपड़ा लेना है और इसे पोंछ देना है। तो देखिए कितने अच्छे से साफ़ हो गया ना, बिना साबुन बिना सरफ के, आपके साबुन सरफ के भी बचत हो गया और साथ के साथ ये गैस चूल्हा भी एकदम चमक गया है। और साथ के साथ एक और फ़ायदा मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि क्या है। देखिए इस कपड़े में बिल्कुल भी तेल नहीं लगा।
टिप नंबर सात, आधे पके हुए चावल। जब हम चावल बनाते हैं तो आधा पक जाता है तो उसमें से कुछ पानी इस तरीके के निकलते हैं, तो वो पानी हमें दो से तीन चम्मच निकाल लेना है और उसके बाद इस पानी को हमें ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद अपने फेस पे लगाना है। जिसके झाइयाँ हो चेहरे पे, झुर्रियाँ हो या मुहानसे हो, आप एक सप्ताह तक करके देखिएगा, आपके गारंटी के साथ कह रही हूँ एकदम ठीक हो जाएगा। तो आपको ऐसे करना है कुछ दिन तक। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।